नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक अलग चिकन रेसिपी लेकर आई हूँ, chicken changezi. यहाँ पे मैंने चिकन अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। अब इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, आधी नींबू का रस दे देंगे, आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर दे देंगे, 100 ग्राम फेंटा हुआ दही दे देंगे। अब मिक्स कर कर मैरिनेशन के लिए आधा घंटा रख देंगे। फ्राइंग पैन में रिफाइंड ऑयल ऑयल डाल देंगे। तेल गरम होने के बाद दो medium size का प्याज काट कर डाल देंगे। अभी प्याज को ब्राउन कलर होने तक भून लेंगे। अब इसमें 25 ग्राम kaju ऐड करके सौटे कर लेंगे। अब मिक्सी में एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे इस तरह। फ्राइंग पैन में फिर से तेल डाल देंगे। अब इसमें मैरिनेट किया हुआ चिकन एक एक कर कर डाल देंगे। अब दोनों साइड उलट पलट कर ब्राउन कलर होने तक फ्राई कर लेंगे इस तरह से। देखिए चिकन फ्राई हो गया है। अब एक डिश में इसे निकाल लेंगे। देखिए कितना सुंदर कलर आया है। फिर से फ्राइंग पैन में तेल डाल देंगे, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और गैस फ्लेम मीडियम रखेंगे, नहीं तो अदरक लहसुन का पेस्ट जल सकता है। अब दो टमाटर का प्यूरी डाल देंगे जो पहले से ही मैंने बनाकर रखे थे।
एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। अब मसालों को मिक्स कर कर भून लेंगे। अब इसमें एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे कलर के लिए। अब इसमें kaju और प्याज का पेस्ट डाल देंगे और मसालों को मिक्स कर कर अच्छी तरह भून लेंगे। अब इसमें दूध डाल देंगे। दूध डालने के टाइम में गैस ऑफ रखिएगा, नहीं तो दूध फंस सकता है। मिक्स करने के बाद फिर से गैस ऑन कर लेंगे। ग्रेवी को भूनते भूनते देखिए तेल छूट गया है। अब इसमें हम लोग kasuri methi डाल देंगे और garam masala डाल देंगे और ग्रेवी को थोड़ा और ज़्यादा भून लेंगे। देखिए ग्रेवी तैयार हो गया है। अब इसमें फ्राई किया हुआ chicken डाल देंगे। इसमें थोड़ा सा गर्म पानी डाल देंगे ग्रेवी रखने के लिए। ग्रेवी ज़्यादा पतला नहीं होगा, ठीक ही रहेगा। और थोड़ा दो तीन मिनट और कुक कर लेंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। उसके बाद थोड़ी देर और कुक कर लेंगे। देखिए दोस्तों, तैयार हो गया chicken changezi. अगर ये मेरी रेसिपी आपको अच्छा लगे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा। तो आज चलते हैं, फिर मिलेंगे। Bye bye.